हेलो गाइस, स्वागत है आप सबका इजी वेस wealth Academy में। गाइस आज हम कुछ चार्ट डिस्कस करेंगे। सबसे पहले बंधन बैंक का चार्ट मैंने ओपन किया है। इसमें आप देख सकते हैं स्टॉक लगातार सपोर्ट लेते हुए ऊपर की तरफ जा रहा है। आप चार्ट में देख सकते हैं गाइस, बंधन बैंक काफ़ी टाइम से अपनी स्ट्रेंथ शो कर रहा है और ये हायर लो बनाता हुआ ऊपर की तरफ जा रहा है। अभी देखें तो बंधन बैंक ने अपनी 15 मूविंग एवरेज से सपोर्ट लिया है और ये अपने 100 मूविंग एवरेज की तरफ जा रहा है, जो हमारा पहला टारगेट हो सकता है अराउंड 250 के आसपास। यहाँ से इसमें सेलिंग आ रही है, यही इसका रेसिस्टेंस है, यही इसका सेलिंग जोन है। अगर ये इसके ऊपर क्लोजिंग देता है, एक दो कैंडल सस्टेन करता है, तो हमारा नेक्स्ट टारगेट जो होगा 274, 275 के आसपास, जो 200 मूविंग एवरेज वो हमारा टारगेट होगा। अभी देखा जाए तो बंधन बैंक मार्केट में काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। अगर और सेक्टर्स में देखें और बैंकिंग में देखें हम, आईसीआई बैंक, एसबीआई, इतनी ख़राब मार्केट में ये 3 से 4% गिरे, लेकिन बंधन बैंक डेढ़ परसेंट, दो परसेंट, इससे भी कम। इसका मतलब ये अपनी स्ट्रेंथ शो कर रहा है और ये अपसाइड जाने की कोशिश कर रहा है। अगर इसमें देखें तो अच्छे खासे लॉन्ग बिल्डअप हो रहे हैं नीचे के लेवल से। अभी के लिए इसका रेसिस्टेंस जो है 250 के आसपास है। अगर इसको क्रॉस करता है तो ये और ऊपर जा सकता है और इसमें अच्छा खासा हम प्रॉफिट बुक कर सकते हैं। अभी रिसेंटली क्वार्टर थ्री के इसके रिजल्ट आए थे जो मार्केट को काफ़ी अच्छे लगे हैं, तो उसके अकॉर्डिंग भी देखें अभी ये स्टॉक नीचे ही है, अभी ज़्यादा बड़ा नहीं है, तो इसमें हमारा रिस्क रिवॉर्ड अच्छा हो सकता है। गाइस जो हमारा दूसरा स्टॉक है वो भी बैंकिंग सेक्टर से है। मुझे पता है काफ़ी लोगों को ये स्टॉक काफ़ी पसंद है, आईडीएफसी बैंक। रिसेंट अभी इसके जो नंबर आए थे वो भी काफ़ी अच्छे आए थे। देख सकते हैं कि पीछे लास्ट टू मंथ्स में इसने काफ़ी अच्छा रिटर्न दिया। ये स्टॉक काफ़ी भाग चुका है, लेकिन अभी भी इसमें कुछ मोमेंटम बचा हुआ है, अपसाइड इसमें अभी भी बाकी है। तो अभी आप चार्ट में देख सकते हैं इसने एक स्विंग 46 के आसपास लगाया था, जो हमारा स्ट्रॉन्ग बाइंग एरिया है। उसके बाद स्टॉक ने अपसाइड काफ़ी अच्छा मोमेंटम दिया और 64 65 के आसपास एक हाई बनाया। उसके बाद स्टॉक कंसोलिडेशन में है, नीचे की तरफ आया हुआ है, काफ़ी अच्छा कंसोलिडेशन दिया है। उसके बाद ये 54 के आसपास सपोर्ट लेके ऊपर की तरफ जाने की कोशिश कर रहा है। तो अगर अभी भी देखें ये अभी अपने 100 मूविंग एवरेज के सपोर्ट लेके ऊपर की तरफ जा रहा है। अभी भी इसमें आप एंट्री लेना चाहते हो तो एंट्री ले सकते हैं। उससे पहले आप अपना सेल्फ एनालिसिस जरूर कर लीजिए। स्टॉक के हमेशा फंडामेंटल्स, टेक्निकल्स चेक करके तभी एंट्री लीजिए। अगर आपने लॉन्ग टर्म चलना है, लॉन्ग टर्म सेल्फ ट्रेडर बनना है, सेल्फ इन्वेस्टर बनना है, तो हमेशा सेल्फ एनालिसिस जरूर कीजिए।
गाइस ये स्टॉक कभी भी 47 टू 50 की रेंज में कभी भी आए तो यहाँ ज़रूर बाय करना चाहिए। अगर मार्केट में करेक्शन आती है और स्टॉक नीचे आता है तो हमें ज़रूर बाय करना चाहिए 46 के आसपास। पहला सपोर्ट जो इसके पास निकल के आ रहा है 52 के आसपास, उसके बाद जो फाइनल स्ट्रॉन्ग बाइंग एरिया जो हमारा निकल के आ रहा है 46 टू 48 के आसपास, यहाँ अगर स्टॉक आता है तो हमें इसमें ज़रूर एंट्री लेनी चाहिए। स्टॉक है वो है भेल, एक डिफेंस सेक्टर का स्टॉक है। अगर हमने पीछे देखें, अगर लास्ट टू मंथ्स में इसने लो लेवल से काफ़ी अच्छी रैली दी है और इसने हाई लगाया है 92 के आसपास का। हाई लगाने के बाद ये लगातार करेक्शन में रहा है, कंसोलिडेशन में रहा है। इसने अब कंसोलिडेशन फेज़ को लगभग पूरा किया है और ये अपसाइड जाने की कोशिश कर रहा है। अगर गाइस ये 82 के लेवल के ऊपर निकलता है तो फिर ये अपने हाई की तरफ जाने की कोशिश कर सकता है। तो इसका जो मेन बाइंग एरिया है 68 टू 70 के आसपास। अगर इस रेंज में कभी भी आए मार्केट की करेक्शन के साथ, अगर इसमें सेलिंग आती है, अगर नीचे मिलता है तो वो हमारा बेस्ट बाइंग एरिया होगा, जहां हमारा रिस्क और रिवॉर्ड हमारे फेवर में होगा। वहां से हम एक अच्छा टारगेट प्लान कर सकते हैं।